Hello guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में मैं आपको LG TV का रिव्यू दूंगा और ये है LG LQ 576 BPSA। तो इसे सिक्स मंथ हो गए हैं मुझे यूज़ करते हुए, तो मैं आपको इसके बारे में बता सकता हूँ कि क्या इसमें प्रो है, कौन से है, और आपको ये टीवी लेना चाहिए या नहीं, इसका प्राइस कितना है और मैंने ये कहाँ कहाँ से बाई किया था। आपको ऑनलाइन लेना चाहिए या फिर मार्केट में जाके लेना चाहिए, कहाँ पे सस्ता मिलेगा, इसके बारे में बताऊंगा। So let's start. तो यहाँ पे सबसे पहले अगर इसके अच्छे फीचर्स की बात करें तो सबसे बढ़िया इसका रिमोट लगता है, देख सकते हो माउस की तरह ये वर्क करता है। स्क्रॉल करने का भी इसमें एक बटन है, यहाँ पे देख सकते हो, जैसे माउस का यूज़ करते हैं लैपटॉप या कंप्यूटर में, डेस्कटॉप वगैरह में, तो उसी तरह है ये, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो, इसमें आप सेटअप बॉक्स कनेक्ट कर सकते हो और वाईफाई और इंटरनेट से भी चला सकते हो। आपको सारे जितने भी इम्पोर्टेंट ऐप्स होते हैं, मूवीज़ के हो गए, ओटीटी हो गए, बहुत सारे मिल जाएगा। और इसमें आप ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हो। और ये LG का वेब ओएस टेक्नोलॉजी पे है, तो इसमें आपको आप कोई भी ऐप डाउनलोड कर सकते हो जो इसके स्टोर में होगा। और अगर नहीं है तो इसमें एक स्मार्ट व्यू का ऑप्शन रहता है, आप अपने मोबाइल से इसे कनेक्ट कर सकते हो और जो भी आप मोबाइल में चलाओगे इसमें वो दिखेगा। जैसे अगर आप स्टडी करना चाहते हो, कोई भी पीडीएफ रीड करना चाहते हो, तो मोबाइल में थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है, तो स्मार्ट व्यू का एक ऑप्शन होता है। जब आप इसमें इसे सेट कर दोगे तो बिल्कुल आपको पता है पूरी स्क्रीन पे आप इस पीडीएफ वगैरह को रीड रीड कर सकते हो। कुछ भी मोबाइल में चलाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो। मोबाइल में पिक वगैरह है तो उसे भी बड़े स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हो। तो मुझे ये काफ़ी अच्छा इसका ये फीचर्स लगा। और इसके बाद इसकी पिक्चर क्वालिटी आपको पता है LG की बहुत ही अच्छी होती है। पिक्चर क्वालिटी में आपको विविड ऑप्शन दिख जाएगा, स्टैंडर्ड मोड दिख जाएगा, क्रिकेट मोड दिख जाएगा, अगर डार्क अगर करना है स्क्रीन को, ठीक है, वो भी इसमें मोड है, दिख जाएगा। तो बहुत ही अच्छा फीचर्स लगा मुझे ये। और अगर आप स्टैंडर्ड पे करते हो तो ऑटोमेटिक इसके कलर एडजस्ट होते हैं, जैसे भी पिक्चर या आप म्यूज़िक देखते हो उसके अकॉर्डिंग। और इसके बाद अगर साउंड की बात करें तो लोग कहते हैं साउंड इसकी कम होती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी साउंड में लगभग यहाँ पे देख सकते हो अट्ठारह, उन्नीस, बीस, तीस से ज़्यादा नहीं करता हूँ। एक नॉर्मल रूम के लिए बहुत ही इनफ साउंड है ये। और सौ पे तो आप सुन ही नहीं पाओगे, इतनी तेज़ आवाज़ है इसकी। गाने गुने सुनने कुछ टाइम के लिए सुन सकते हो, लेकिन अगर आप नॉर्मल चीज़ें देख रहे हो, सीरियल वगैरह देख रहे हो, क्रिकेट वगैरह, तो पंद्रह से बीस इसकी जो वॉल्यूम है काफ़ी इनफ रहती है एक नॉर्मल अगर आपका रूम है, ठीक है। और इसमें अपडेट भी आते रहते हैं, साथ के साथ आप अपडेट भी कर सकते हो, लेटेस्ट जो इसका वर्जन है अपडेट होता रहता है। और यहाँ पे देख सकते हो आप इसमें ब्राउज़र भी चला सकते हो, देख सकते हो यहाँ पे वेब ब्राउज़र है, तो इसमें अगर नेट से सर्फिंग वगैरह वेबसाइट चलानी है वो कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे ऐप का ऑप्शन मिल जाएगा, यूट्यूब चला सकते हो, ठीक है। और ये सारे देख सकते हो ऐप है जितने भी आप ऐप यूज़ करते हो, और एलेक्सा का सपोर्ट मिल जाता है। तो सारी चीज़ें हैं, कुछ भी मुझे डिसएडवांटेज नहीं लगा और सबसे अच्छा मुझे इसका रिमोट लगा और मैं काफ़ी इस टीवी से बाय करके काफ़ी अच्छा लगा मुझे और एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा रहा। और मैंने ये जो टीवी है बाय किया था अमेजन से ऑनलाइन, उस टाइम ऑफ़र चल रहा था और क्रेडिट कार्ड का ऑफ़र था, तो मुझे ये लगभग 2000 की उसमें छूट मिल मिल गई थी। इस समय इस टीवी का प्राइस है लगभग साढ़े सोलह हज़ार है और इस रेंज में भी काफ़ी अच्छा ये एलईडी है, तो आप इसे बाई कर सकते हो। अगर आपको बाई करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसका ईजी से यूज़ करके वेबसाइट पे जाके इसे परचेज़ कर सकते हो। अमेजन की जो वेबसाइट है यहाँ पे देख सकते हो, इसका ये कुछ व्यू आता है जिसमें ये सारी चीज़ें आप कनेक्ट भी कर ये कनेक्ट भी कर सकते हो, सारी चीज़ें देख सकते हो। ये अभी यहाँ पे सेटअप बॉक्स है, लाइव टीवी वगैरह है, स्पीकर वगैरह है, बहुत सारी चीज़ें हैं। और मैं दिखाता हूँ आपको, yes I want to exit, so ये देख सकते हो, ये अच्छा मेथड है, select connection method, connect for think I Q, connect TV. आप मोबाइल वगैरह का यूज़ करके बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस इसमें ले सकते हो। सो, अगर कोई भी डाउट है, कुछ पूछना है आपको, कमेंट में पूछ लेना, इंस्टाग्राम का लिंक दे दूंगा वहाँ पे पूछ लेना आप, ठीक है। और बाई करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उसे क्लिक करके ही बाई कर लेना, आपको उसी रेट पे मिलेगा, मेरा थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। ऐसा ही रिव्यू आपको देता रहूँगा। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही, थैंक you guys.